आज हम बात करें बेस्ट स्केर्ण रिकॉर्डर फॉर पीची और लैप्टॉप आज हम देखेंगे बेंडी कैम और बेस्ट स्केर्ण रिकॉर्डर है जो कि मैंने अभी तक जितने भी यूज किये हैं उसमें से बेस्ट मुझे लगा है बेंडी कैम तो आज हम बात करेंगे इसकी बेस्ट सेटिंग की तो हम कैसे ऐसी सेटिंग करें कि जिससे कि हमें हाइस्ट वीडियो कॉलिटी के साथ लो फाइल साइज भी हो क्योंकि file size बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो हमें video upload करने में कहीं भी YouTube पे या कहीं भी हम video upload कर रहे हैं तो उसको problem होती बहुत ज़्यादा टाइम लेता है और data भी बहुत ज़्यादा जाता है तो हम आज highest video quality को साथ साथ low file size भी produce करेंगे bandy cam में तो इसके लिए हम bandy cam ये देख लिए कुछ layout है इसका bandy cam का यहां आप देख सकते हैं यह है game recording mode इसमें आप gameplay के दौरान recording कर सकते हैं gameplay या तो आप window media player या vlc media player पर कोई movie play हो रही तो उसको record कर सकते हैं यह है आपका screen recording mode इसने आप screen capture कर सकते हैं और यह HDMI mode जिससे की आप HDMI webcam capture कर सकते हैं या फिर HDMI cable के दूर को external device जोड़कर उसको video capture कर सकते हैं तो यह थे mode और यह कुछ general setting है यह कुछ general setting है आप यहां कर सकते हैं हम में चाहिए video हम video सबसे जरूरी है video quality के लिए हमें video format set करना तो यह format आप यहां देख रहे होंगे यह format देख रहे होंगे तो हम इसी setting में जाएंगे और हमें select करना है API नहीं है में MP4 select करना है और यहां पर video का resolution हमें full size रखना है जहां तक मैंने देखा अगर हम custom करते हैं तो video हमारा blur हो जाता है blur video produce होता है तो मैं आपको recommend करूंगा full size आप select करिए और fps यहां 25 से 30 के बीच में रख सकते हैं आगर आप screen capture कर सकते हैं और आगर आगर आप game recording कर रहे हैं तो आप 60 तक सेट कर सकते हैं यहां आप product देख सकते हैं H.264 Intel का और H.264 CPU का तो मैं recommend करूंगा Intel quick sync video आप set करिए बेस्ट है इधर भी कुछ setting दिए हुए VBR और CBR based rate control है recommended है VBR तो आप यहीं रखिएगा यहां कोई change करने की जोड़त नहीं है quality यह बहुत important है इसमें अगर आप 100% करते हैं तो आपका video size थोड़ा सब्बल जाता है standard आपको रखना है 80-90 की बीच में इसमें HD quality में video produce होगा तो 80-90 की बीच मैं recommend करूंगा आप SC रखिए यह mid range है इसमें आपको highest quality मिलेगी इधर कुछ audio का setup है audio हम setting कर सकते है bit rate 192 best रहेगा क्योंकि variable होता है कम जादा होता रहता है वीडियो के दौरान channel stereo रखिए होगा यहां frequency 48 ओके तो यह हमारे video की setting हो गई है इस सेटिंग से हम highest quality video produce कर पाएंगे और बहुत ही low file size होगा जिससे कि आप कहीं भी upload करना हो YouTube पे Facebook पे कहीं भी आप upload कर सकते हैं आसानी से तो और भी आप देख सकते हैं image यहां capture हो सकता है यह output है तो यह हमारी best setting थी video के लिए और बहुत यह अच्छा software है bendy cam आप यूज करिए अगर आप tutorial बनाते हैं YouTube के लिए तो अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो please like करें, share करें, subscribe जरूर करें and thank you for watching my video तो आपको वो यूज करें